Hello dear students, welcome to IAS Sure Shot. मेरा नाम है Mayuri Bhagwani और आज की डेट है 17 february. 17 February के जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, साथ में 16 February के जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे, उन सभी को डिस्कस करेंगे आज के the Hindu newspaper analysis में। The Hindu के साथ साथ जितने भी current affairs news में है, सब कुछ हम डिस्कस करते हैं हमारे daily the Hindu newspaper analysis में। और आज का जो बड़ा मुद्दा है वो है inhumane and deplorable conditions of mental health care institutes in India. India में जो मेंटल हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशन हैं उनकी हालत ठीक नहीं है, बहुत ही दयनीय, बहुत ही डेप्लोरेबल कंडीशन है वहाँ पे रहने वाले लोगों की। तो आपने कई सारे बॉलीवुड मूवीज़ में देखा होगा मेंटल असाइलम्स की क्या हालत होती है, मेंटल हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशंस की क्या हालत होती है, वहाँ पे रहने वाले जो पेशेंट हैं उनकी क्या हालत होती है, उन्हें इस तरह से शॉक ट्रीटमेंट्स दिए जाते हैं, उनको इस तरह का सेक्लूजन, आइसोलेशन फेस करना पड़ता है, इस तरह से बंदी बना के रखा जाता है। कई सारी मूवीज़ में आपने देखा होगा। लेकिन ऐसा लग रहा था कि सिनेरियो बदल जाएगा। कैसे? 1987 में जब एक mental healthcare act आया था हमारे देश में, उस टाइम पे इन सब चीज़ों को रोकने के लिए कोई प्रोविजंस नहीं थे उस एक्ट में। लेकिन 2017 में जब ये mental healthcare act आया ऑफ 2017, उसमें राइट्स की बात की गई। राइट्स की बात की गई उन लोगों की जो मेंटल हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशन में रहते हैं, रिहेबिलिटेशन के लिए गए हैं, पेशेंट हैं। तो ये सारी बात की गई कि भाई शॉक ट्रीटमेंट आप नहीं दे सकते, उनका अपनी राइट होगा उनके पास अपनी लाइफ के ऊपर, उनके पास ये राइट होगा कि वो कौन सा ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं, नहीं करवाना चाहते, वो सब उनके ऊपर रहेगा। आप उनको डिलेड टाइम्स तक के लिए, लॉन्गर टाइम्स तक के लिए मेंटल असाइलम्स में जानबूझ के ज़बरदस्ती रोक नहीं सकते एंड सो ऑन। तो ये सारी कंडीशंस चेंज करने का दावा किया था 2017 वाले mental healthcare act ने। लेकिन अभी recently national human right commission ने एक सर्वे किया और सर्वे में पाया कि जो mental health care institution India में हैं, अभी भी हालत बहुत ही इनह्यूमन और बहुत ही डेप्लोरेबल कंडीशन यहाँ पे है, बहुत ही ख़राब हालत है यहाँ पे रहने वाले लोगों की, पेशेंट्स की। उन्हें पेशेंट की तरह ना ट्रीट करके उन्हें बेसिकली एक क्रिमिनल की तरह ट्रीट किया जा रहा है, उनको शॉक ट्रीटमेंट्स दिए जा रहे हैं, इस तरह से बंदी बना के रखा जा रहा है एंड सो ऑन। ओके, तो बात करेंगे पूरे मुद्दे की कि एग्जैक्टली क्या मुद्दा है, साथ में कई सारे और मुद्दे भी हैं, लेकिन आपको बता दूं कि this is a big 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 alert for all of you, क्योंकि सिर्फ 100 डेज बचे हैं UPSC prelims 2023 में। और अगर आप इस UPSC prelims 2023 के लिए सीरियस हो तो मानो मेरी बात, बिलीव मी कि अब भटकने का टाइम गया, अब भटकना बिल्कुल भी नहीं है। देखो आपका ये जो टाइम ना बहुत ज़्यादा क्रूशियल है। ओके, एक एक मिनट, एक एक घंटा आपके लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल है। सोचो कि आपके साथ 10 लाख लोगों ने फॉर्म भरे हैं, ठीक है, और अगर जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा, बता दूं कि 21 February बहुत पास में है, 21 February is the last date for UPSC form filling. Okay, तो अगर नहीं भरा फॉर्म भर देना। और मैं आपको बता दूं 10 लाख से ज़्यादा लोग फॉर्म भरते हैं यूपीएससी के, तो 10 लाख तो नहीं लेकिन 5 लाख तो कम से कम बैठते हैं पेपर में, ठीक है, अटेम्प्ट करते हैं। 5 लाख में से भी मान के चलो कि एक लाख के आसपास कुछ सीरियस एस्पिरेंट होते हैं, पचास हज़ार से एक लाख के आसपास। आपका कंपटीशन इन लोगों से है, तो अपने आप को बहुत ज़्यादा नर्वस भी मत करना और बहुत सारे आपको ट्रैप्स फंसाने की कोशिश करेंगे। मैंने हमारे Telegram चैनल, WhatsApp ग्रुप, सब जगह पे ये इन्फॉर्मेशन सभी को दी, मैंने अलग से ये पॉइंट ऑफ व्यू रखा कि भाई देखो जो ट्रैप है ना, इनमें मत फंसना, बिल्कुल भी मत फंसना। कई सारे Telegram चैनल्स होंगे, कई सारे यूट्यूब चैनल्स होंगे, कई सारे इंटरनेट पे आपको हर रोज़ नए नए कोर्सेज आते हुए दिखेंगे, the Hindu newspaper में आते हुए दिखेंगे। मत मत फंसना इन सब ट्रैप्स में, बिल्कुल भी मत फंसना, क्योंकि ये सब क्या करेंगे, ये सब आपको नया ज्ञान देंगे, न्यू जो आपका चीज़ें हैं उनकी तरफ आपका फोकस ले जाएंगे। जैसे मान लो आपने कोई एक सोर्स पढ़ा हुआ है, उसको छोड़ के आपको बोलेंगे आप दस नई चीज़ें ट्राई करो, एक नया कुछ आपका माइंडसेट ही पूरा चेंज कर देंगे, ओके। और इसमें आपका कुछ नहीं होगा, आप बस एग्जॉस्ट हो गए और आपकी जो सही स्ट्रैटेजी होने वाली थी वो नहीं हो पाएगी। तो उसके चक्कर में आप और भटक जाओगे और भटकने का टाइम अब बिल्कुल भी नहीं है। तो कोई भी कोई भी क्रैश कोर्स हो या कुछ भी ऐसा हो ना, बिल्कुल ज्वाइन मत करना, ये मेरी रिकमेंडेशन है, बाकी आपके ऊपर है सब कुछ, ठीक है। ये आप फ्री हो अपना जो भी विजडम है वो लगाने के लिए, ये मैं आपको एज अ वेल विशर कह रही थी। अच्छा, अभी आपको फोकस सिर्फ एक चीज़ पे, तीन चीज़ों पे करना है। पहला रिवीजन एंड रिवीजन, जो जीएस आपने पढ़ा हुआ है उसका रिवीजन करो, सोर्सेज बिल्कुल मत बदलना, नए सोर्सेज बिल्कुल मत लेकर आओ, रिवीजन पे ध्यान दो। Current affairs के लिए कई सारी मैगजीन्स आएंगी अभी मार्केट में, चाहो तो आप कर सकते हो उनको रेफर, लेकिन जो लोग भी the Hindu रेफर कर रहे हैं ना हमारा लास्ट एक साल से, उनको मैं रिकमेंड करूंगी कि आप इनकी ये नए जो मैगजीन है उनकी तरफ जाने से अच्छा है कि आप जो current affairs आपने अभी तक पढ़े हुए हैं, हमारी पीडीएफ्स वगैरह के थ्रू पढ़े हैं, उनको ही आप रिवाइज करो, जहाँ से भी, not just हमारी, कहीं से भी अगर आपने current affairs पढ़े हुए ना उनको रिवाइज करना बेटर है। अगर आपने मंथली मैगजीन्स पढ़ी हुई है ना तो बेटर है कि वो मंथली मैगजीन रिवाइज करो, दूसरी नई मैगजीन उठाने से अच्छा। और अगर आप लक्ष्य प्रोग्राम का हिस्सा हो तो फिर तो बढ़िया ही है, कोई टेंशन मत लो, ठीक है। जो हमने पढ़ा है ना उसको रिविजन फॉर्मेट में ही हम चलाएंगे, ओके। और तीसरी चीज़ है, दूसरी current affairs हो गया, तीसरी चीज़ है प्रॉपर गाइडेंस की आपको ज़रूरत पड़ेगी, प्रॉपर स्ट्रैटेजी की ज़रूरत पड़ेगी, एक प्रॉपर मेंटर की ज़रूरत हो सकता है आपको पड़े, तो उसी के लिए हम एक वेबिनार लेकर आ रहे हैं। ये वेबिनार जो है एक घंटे का होगा, आपका ज़्यादा टाइम हम नहीं लेंगे। ये वेबिनार होगा ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को। इसकी सारी डिटेल्स मैं Telegram चैनल और WhatsApp ग्रुप्स पे शेयर कर दूंगी। तो ट्वेंटी फिफ्थ फेब को ये वेबिनार होने वाला है। देखो इसमें सिर्फ हंड्रेड सीट्स रहेंगी, तो आप लोग जो भी इंटरेस्टेड हो, अगर जिसको भी मेंटरशिप चाहिए, जिसको भी गाइडेंस चाहिए कि लास्ट नाइन्टी डेज जो हैं आपके, उसको आपको कैसे इन्वेस्ट करना चाहिए UPSC में, उसके लिए ये वेबिनार है। तो नाइन्टी डेज में बेस्ट क्या आप अपने रिसोर्सेज का, बेस्ट अपनी एनर्जी का, अपने पढ़ाई लिखाई का कैसे आप बेस्ट यूटिलाइजेशन कर सकते हो, उसके बारे में ये वेबिनार रहेगा, what should be the best strategy okay in the last 90 days, उसके ऊपर ये वेबिनार रहेगा। जिन लोगों को भी इसके लिए रजिस्टर करना है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप लोग रजिस्टर कर सकते हो, पहले आओ पहले पाओ वाला चीज़ रहेगी। ओके, बढ़ते हैं आगे, इसकी सारी इन्फॉर्मेशन अच्छा वेबिनार की Telegram पे डाल दूंगी मैं, ठीक है। अच्छा चलो बढ़ते हैं आगे। हमारा जो पहला आर्टिकल है गवर्नेंस से रिलेटेड है। प्रेसिडेंट कलर अवार्ड जो है ये दिया गया है हरियाणा पुलिस को और ये दिया है मिनिस्टर ऑफ होम ने। तो home ministry mister Amit Shah ji के पास है और इन्होंने हरियाणा पुलिस को प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड दिया है। तो ये प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड है क्या? देखो भाई, प्रेसिडेंट कलर अवार्ड का मतलब क्या है? आप लोगों ने देखा होगा पहले के अगर युद्ध वगैरह आपने देखे हो तो मान लो कोई कंट्री है या दो देश हैं या दो राजा महाराजा हैं, उनकी दोनों आर्मीज जो हैं इस तरह से बीच में ऐसे ग्राउंड पर टकराती हैं। तो यहाँ पे एक राजा है उसका फ्लैग रहता है और वहाँ पे दूसरे राजा का फ्लैग रहता है। माना जाता है कि फ्लैग नहीं झुकना चाहिए, ठीक है, जो भी आर्मी है वो अपने फ्लैग को प्रोटेक्ट करती है। अगर इस आर्मी ने इनके फ्लैग को झुका दिया या इनका फ्लैग अपने पास ले आए तो ये माना जाता है कि इस आर्मी के लिए बड़ी शर्म की बात है, it is very shameful on this army जिसका फ्लैग छिन जाता है उनसे, ठीक है। तो बेसिकली ये कलर बेसिकली निशान है, ये कलर बेसिकली फ्लैग है, ओके। और ये माना जाता था जब पहले बैटल्स हुआ करती थी, आर्मी वगैरह की बैटल्स होती थी, तो उसमें मानते थे कि अगर दो पार्टीज है ना ये आपस में जो लड़ रही हैं, उसमें से अगर किसी का भी एक का फ्लैग दूसरे ने छीन लिया, ले लिया या झुका दिया, तो ये जो पहली आर्मी जिसका फ्लैग था उसके लिए बड़ी शर्म की बात होती है और दूसरी वाली जो आर्मी है उसके लिए बड़ी गर्व की बात होती है, ठीक है। तो ये प्रेसिडेंट कलर अवार्ड उसी से कुछ कुछ इंस्पायर्ड है। अब बैटल्स के लिए तो नहीं, लेकिन हम बिना बैटल्स के भी ये प्रेसिडेंट कलर अवार्ड देते हैं। ये president colour award highest honour है किसी भी मिलिट्री यूनिट के लिए। इंडिया में मिलिट्री यूनिट्स को ये दिया जाता है और किसी भी मिलिट्री के यूनिट के लिए सबसे बड़ा ऑनर यही है, ठीक है, प्रेसिडेंट कलर अवार्ड। याद रखना, प्रेसिडेंट कलर अवार्ड किसी एक इंडिविजुअल को नहीं दिया जाता, ये मिलिट्री यूनिट को दिया जाता है, ठीक है। जैसे इस बार हरियाणा पुलिस को मिला है। तो इसको निशान भी कहते हैं। निशान बेसिकली एक एम्बलम होता है जो कि सभी जो यूनिट ऑफिसर्स हैं वो वियर करते हैं अपने लेफ्ट हैंड स्लीव पे, ओके। तो उन, आपने देखा होगा कई सारे पुलिस ऑफिसर्स के यहाँ साइड में बैच में या लेफ्ट हैंड स्लीव में कई सारे आपको इस तरह के एम्बलम देखने को मिलते हैं। यही एम्बलम है जो उन्होंने जीते हैं, यही निशान है, यही ऑनर्स हैं जो उस पर्टिकुलर मिलिट्री यूनिट ने जीते हैं, ओके। तो प्रेजेंटेशन जो है ये अवार्ड का या स्टैंडर्ड्स का, this is done by the supreme commander of armed forces. तो ये जो अवार्ड है ये दिया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, लेकिन इसको एक्चुअल में हैंड ओवर होम मिनिस्टर करते हैं, ओके। तो बेसिकली ये एक्नॉलेजमेंट होता है कोई भी मिलिट्री यूनिट के मेरिटोरियस सर्विस की, और इसमें लास्ट पच्चीस सालों की सर्विस देखी जाती है कि ट्वेंटी फाइव ईयर्स में किसी भी पर्टिकुलर मिलिट्री यूनिट ने कितना कैसा काम किया है, उस बेसिस पे उसको ये अवार्ड दिया जाता है। तो ये जो कलर कैरी करने का जो प्रैक्टिस है ये बैटल्स के टाइम से चला आ रहा है, लेकिन अब बैटल्स तो नहीं होती, लेकिन हमने ये कलर कैरी करने का जो प्रैक्टिस है उसको चालू रखा है अभी भी।
एग्जिस्ट करता है ये, और आर्म्ड फोर्सेज में हम ये कलर देते हैं एक ऑनर के फॉर्म में, प्रेसिडेंट कलर अवार्ड के फॉर्म में। तो आज तक भी ये प्रेसिडेंट कलर जो है बहुत सिग्निफिकेंट है। कोई भी ऐसा माना जाता है कि अगर कोई यूनिट अपना प्रेसिडेंट कलर छोड़ रही है, खो रही है, उससे छीना जा रहा है, लूज कर रही है, तो वो उस यूनिट के लिए बड़ी शर्म की बात है, और जो भी यूनिट इसको गेन कर रही है उसके लिए बड़ी ऑनर की बात है। ओके, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा जो इशू है that is about leprosy. India account for 52% of the world's new leprosy patients. Okay, तो बेसिकली देखो ऐसा है कि हमारे देश में लेप्रोसी के ऊपर हमने बहुत तगड़ा काम किया, हमारी गवर्नमेंट ने बहुत तगड़ा काम किया, लेकिन ये सारे हमारे अच्छे कर्म धुल गए कोविड के टाइम पे। हुआ कुछ यूँ कि 2005 में इंडिया को लेप्रोसी एलिमिनेटेड कंट्री कह दिया गया, मतलब लेप्रोसी हमारे देश से खत्म हो चुका है, ये रिकग्निशन मिल गया। लेकिन आज के समय पे आप देखोगे तो आज के समय में पूरी दुनिया में जितने भी लेप्रोसी पेशेंट हैं उसमें से आधे से ज़्यादा यानी कि 52% पेशेंट हमारे देश में हैं जो लेप्रोसी से पीड़ित हैं। मतलब कुल मिला के अगर 100 लोग हैं ना पूरे वर्ल्ड में जिनको लेप्रोसी है, उसमें से 52 लोग हमारे देश से ही हैं। तो this is a big big amount, okay, big big number. और ये सब क्यों हुआ? कोविड के कारण। कोविड के टाइम पे क्योंकि हमारा पूरा ध्यान कोविड पे चला गया था तो हम यहाँ पे प्रॉपर डिटेक्शन नहीं कर पाए, प्रॉपर प्रिवेंशन नहीं कर पाए, और उस चक्कर में आज ये स्थिति है कि लेप्रोसी की आधे से ज़्यादा जनता जो है वो हमारे देश में है। ओके, और बेसिकली अभी यहाँ पे लेप्रोसी 2023 टू 2027 ये नेशनल रोड मैप बनाया गया था कि हमको ये लेप्रोसी का जो प्रेवलेंस है कम करना है, और उसमें ये पता चला। ठीक है, तो हमारे देश में डिटेक्शन जो है वो 43% से गिरा है 2020 2021 में, और उसके बाद अगले साल 34% से गिरा है, और मेजरली कोविड के कारण ही ये सब हुआ है। तो अगर आज आप देखोगे तो लगभग 75,394 केसेस हैं, 2021-22 का डाटा है ये, तो 75,000 से भी ज़्यादा केसेस हैं हमारे देश में जो कि लेप्रोसी से पीड़ित हैं। ठीक है, हमारे देश में इतने लोग हैं जो लेप्रोसी से पीड़ित हैं। तो बात करते हैं लेप्रोसी की। देखो लेप्रोसी होता क्या है, लेप्रोसी को हिंदी में बोलते हैं कोढ़ की बीमारी। ठीक है, तो उसमें क्या होता है, इस तरह के जो आपके हैंड्स हैं, आपकी बॉडी है, स्किन है, उसमें इस तरह से डिसफिगरिंग होने लगती है। जैसे ये हाथ में दिख रहे हो ना, डिसफिगरिंग हो रही है, मसल्स वीक होने लगती है, नंबनेस आने लगती है, आपको कुछ फील ही नहीं होता है। ठीक है, लॉस ऑफ फीलिंग हो जाता है, ये इस तरह के लम्प्स या बम्प्स बनने लगते हैं। और ये चीज़ सिर्फ हाथ पैरों के साथ नहीं, ये सारी चीज़ें पेरिफेरल नर्व्स को अफेक्ट करती हैं, स्किन को अफेक्ट करती हैं। तो आपकी नोज की लाइनिंग में आप देख सकते हो, आंख के आसपास देख सकते हो, किडनी के आसपास, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के आसपास आपको इस तरह की चीज़ें देखने को मिल सकती है सबसे पहले। ओके, लेकिन एक सबसे बड़ी बात यह है कि लेप्रोसी के सिम्टम्स प्रॉपरली विजिबल होने में 3 से 5 साल तक लग जाते हैं। ओके, और ये बहुत ज़्यादा टाइम होता है। ठीक है, और अगर आप देखोगे कई सारे लोग तो ऐसे होते हैं जिनको लेप्रोसी हो चुका है लेकिन 20 साल तक भी उनको कोई सिम्टम्स नहीं देखने को मिलते हैं। तो आफ्टर 20 इयर्स जब उनको सिम्टम्स देखने को मिलते हैं तो बहुत देर हो चुकी होती है। लेप्रोसी की बेसिक जानकारी की बात करें तो लेप्रोसी को हम हैंसन डिसीज भी कहते हैं, हैंसन्स डिसीज। ओके, ये हैंसन्स डिसीज या लेप्रोसी होता है because of bacteria. Okay, bacterium infection होता है ये।
नाम क्या होता है बैक्टीरिया का? माइकोबैक्टीरियम लेप्रे। माइकोबैक्टीरियम लेप्रे जो है वो इसका नाम है और ये लॉन्ग टर्म इन्फेक्शन होता है। इस तरह से माइकोबैक्टीरियम लेप्रे आप देख सकते हो, या माइकोबैक्टीरियम लेप्रोमेटोसिस भी कहते हैं इसको। ओके, अच्छा, यहाँ पे अलग अलग फॉर्म्स ऑफ लेप्रोसी देखने को मिलते हैं। जैसे जैसे टाइम बीतता है वैसे वैसे ये ज़्यादा सिवियर होता जाता है और इसमें सिर्फ स्किन या peripheral disease, peripheral organs affect नहीं होते, इसमें nerves, legs, arms, nose, face, muscle, glaucoma, kidney और इरेक्टाइल, ये सब कुछ अफेक्ट होता है, डिसफंक्शन होने लगता है। ट्रीटमेंट की बात करें तो हाँ जी, ट्रीटमेंट अवेलेबल है, हंड्रेड परसेंट ये क्योरेबल है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट आप इसको ठीक कर सकते हो मल्टी ड्रग थेरेपी लेकर। तो इसमें कई सारे ड्रग्स होते हैं जैसे क्लोफाजाइमाइन होता है, डेप्सोन होता है, कई सारी दवाइयाँ होती है जिसको लेकर आप इसको ठीक कर सकते हो। लेप्रोसी स्प्रेड कैसे होता है, लेप्रोसी कैसे फैलता है, तो देखो लेप्रोसी एक क्रॉनिक डिसीज है, ठीक है, और ये धीरे धीरे अपना जो बैक्टीरिया है ना, जो माइकोबैक्टीरियम लेप्री, ये अपने आप को मल्टीप्लाई करते जाता है। मेनली ये स्किन को, पेरिफेरल नर्व्स को, म्यूकोसा को, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को अफेक्ट करता है और इसका इंक्यूबेशन पीरियड भी तीन से पाँच साल होता है, कई बार बीस साल भी होता है। लीस्ट इन्फेक्शियस है, सबसे कम इन्फेक्शियस है, लेकिन कम्युनिकेबल फिर भी है ये। जैसे चिकन पॉक्स और ट्यूबरकुलोसिस फैलते हैं ना, वैसे ये फैल सकता है। तो ये जैसे अगर आपने कोई पर्सन है जिसको ऑलरेडी ये लेप्रोसी है, उसने छींक दिया तो उसके जो ड्रॉपलेट्स उसकी नाक से निकले या मुंह से उसके जो भी ड्रॉपलेट्स निकलते हैं वो अगर किसी के कॉन्टैक्ट में आ जाते हैं तो उस केस में जो पर्सन उसके कॉन्टैक्ट में आया उसको भी लेप्रोसी हो सकता है। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज़ है। लेप्रोसी के बारे में आई होप आपको समझ में आ गया। देखो कुछ टॉपिक्स होते हैं जो बड़े ही इंपॉर्टेंट होते हैं और ये टॉपिक्स को आपको पहले से प्रिपेयर करना है अपने प्रीलिम्स के लिए। ओके, बढ़ते हैं आगे। तो नेक्स्ट बात कर रहे हैं हम चीतास की, और ये चीता इतना ज़्यादा फेमस हो गया है हमारे देश में, लास्ट एक साल से सिर्फ और सिर्फ चीता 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 ही न्यूज़ में है। तो इतने आर्टिकल्स जो चीता के ऊपर आ रहे हैं ना, ये चीख चीख के कह रहे हैं कि मुझे मत छोड़ना, ठीक है, चीता का टॉपिक जो है बिल्कुल मत छोड़ना, क्योंकि यूपीएससी प्रीलिम्स में बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है कि चीता के ऊपर क्वेश्चन आएगा, तो बिल्कुल भी इसको मिस आउट मत करना। तो ट्वेल्व चीताज हैं, ट्वेल्व चीताज अभी हमारे देश में आ रहे हैं। इससे पहले हमारे देश में ऑलरेडी हम चीताज को ला चुके हैं। कहाँ से लाए हैं हम चीताज को? अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में एक देश है नामीबिया, वहां से हम अपने इंडिया के मध्य प्रदेश के कूनो पालपुर नेशनल पार्क में इसको लेकर आए। कूनो पालपुर नेशनल पार्क कौन से डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, जरा कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ। ओके, कूनो पालपुर नेशनल पार्क कहाँ पड़ता है? हाँ जी, तो बेसिकली नामीबिया से हम ऑलरेडी लेकर आए हैं कुछ चीताज को, अभी हम बारह चीता और लेकर आ रहे हैं साउथ अफ्रीका से। तो ये जो चीता री इंट्रोडक्शन प्रोग्राम हमारे देश में चल रहा है, उसमें हम चीताज को प्रॉपर हैबिटेट में री इंट्रोड्यूस करना चाह रहे हैं सो दैट हमारे देश में भी बायोडाइवर्सिटी वापस से फलने फूलने लगे, ये पर्टिकुलर जो प्रिडेटरी स्पीशी है ये वापस से फलने फूलने लगे, साथ में हमारे देश में टूरिज्म बढ़े, इको टूरिज्म बढ़े, इसकी भी कोशिश हम चालू रख रहे हैं। तो बेसिकली ये सारे मिले जुले ऑब्जेक्टिव्स हमारे हैं। और इस cheetah री इंट्रोडक्शन प्रोग्राम में हमने साउथ अफ्रीका के साथ, बोत्सवाना के साथ और नामीबिया के साथ कुछ एग्रीमेंट्स करे हैं। हमने बोला कि भाई आप हमारे, आप हमको अपने चीताज दो री इंट्रोडक्शन के लिए। तो इसमें से नामीबिया से हम ले आ चुके हैं, साउथ अफ्रीका से अब हम ला रहे हैं बारह चीता। ओके, और इनको यहाँ पे लाया जाएगा अगेन किसमें, कूनो पालपुर नेशनल पार्क में। कई सारी वैसे, वैसे तो लोकेशंस थी जिनको पहले सोचा जा रहा था, जिनमें सर्वे वगैरह हुआ, जो बेटर हैबिटेट्स हैं, ठीक है, इन चीतास के लिए, उनमें से डिसाइड किया गया कि भाई Kuno Palpur is the best habitat for the cheetahs that will be coming in India. Okay, तो इनको इम्पोर्ट कर रहे हैं हम साउथ अफ्रीका से, वहाँ से निकल चुके हैं बोइंग प्लेन में और अब आने वाले हैं ये कूनो नेशनल पार्क में। और इनको भी शुरुआत में एनक्लोजर में रखा जाएगा। एनक्लोजर में इस तरह से रखा जाएगा कि ये नए क्लाइमेट से थोड़ा सा अक्लेमेटाइज हो जाएं, थोड़ा सा समझ जाएं, थोड़ा सा एडजस्ट कर लें, थोड़ा अडॉप्ट कर लें नए क्लाइमेट को। और इस एनक्लोजर टेक्निक का नाम होने वाला है बोमा टेक्निक। बोमा टेक्निक क्या होती है कि एक ऐसा एनक्लोजर होगा जो पता ना चले इनको कि एनक्लोजर है। जैसे कि एक रास्ता बनाया होगा, एक रूट बनाया गया होगा इन चीतास के लिए, जहां ये इनको हंटिंग के लिए, एक पैसिव हंटिंग के लिए एक शिकार दिया जा सकता है, या फिर इनके सामने लाकर जो भी इनका फूड है वो रख दिया जाए, सो दैट ये धीरे-धीरे पहले क्लाइमेट के साथ एडजस्ट कर लें, फिर इनको प्रॉपर ओपन वाइल्ड लाइफ में छोड़ दें हम। वैसे ही हमने अभी पुराने वाले जो चीता आए हैं उनके साथ भी किया है। अभी इनको बोमा टेक्निक से निकाल कर, हमने एनक्लोजर से निकाल कर अब धीरे-धीरे हम ओपन वाइल्ड लाइफ में छोड़ रहे हैं। और इनमें से कई सारे चीता जो पहले आए थे उसमें से कई सारे चीता ने प्रॉपरली अडॉप्ट कर लिया है एनवायरनमेंट को, और हंट अब वो खुद के बेसिस पे करते हैं, उनको कोई प्रोटेक्शन या कोई हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ती, खुद से हंटिंग करते हैं यहाँ पे। ओके, तो बेसिकली चीता के बारे में जान लेते हैं। चीता का नाम क्या है? एकिनोस, एकिनोनिक्स जुबैटस वेनेटिकस, ठीक है, ये नाम आप लोग याद रख लेना क्योंकि मुझे तो बोलना भी नहीं आ रहा। ठीक है, एकिनोनिक्स जुबैटस वेनेटिकस, और ये जो है संस्कृत वर्ड जो है चीता, वहां से आता है, स्पॉटेड वन इसको कहते हैं। चीता पहला आ, हमारे इंडिया का नहीं वर्ल्ड का ही फास्टेस्ट लैंड एनिमल है। और इसकी हिस्टोरिकल रेंज आप देखोगे तो सब सहारन अफ्रीका से लेकर ईस्टर्न इंडिया तक इसकी पहुंच रही है, रेंज रही है, हैबिटेट रहा है। ये ओनली लार्ज कार्निवोर है जो इंडिया में एक्सटिंक्ट हो चुका है, इंडिया में बचा ही नहीं है, एक भी चीता नहीं बचा है हमारे खुद का, ठीक है। तो ये हुआ है because of the habitat loss. हमारे देश में लास्ट चीता देखा गया था 1947 में और ये एक्सटिंक्ट हो चुका है 1952 में। अब दो तरह के चीता होते हैं, एक होते हैं एशियाटिक चीता जो हमारे देश में था, जो अब हमारे देश से खत्म हो चुका है, एक्सटिंक्ट हो चुका है। इसको आईयूसीएन के हिसाब से क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है, क्योंकि अब एशियाटिक चीता सिर्फ और सिर्फ ईरान में मिलते हैं और वहाँ पे भी ज़्यादा नहीं बचे, 45 टू 50 चीतास कुछ बचे हैं। हमने पहले कोशिश की गई थी कि भाई एशियाटिक चीता को ही लेकर आए ईरान से, लेकिन ईरान ने हमको एशियाटिक cheetah देने से मना कर दिया तो हम अफ्रीका के पास पहुंच गए। और अफ्रीकन cheetah जो हैं वो अलग हैं थोड़े से एशियाटिक cheetah से, लेकिन ये फिर भी कम इंडेंजर्ड है with respect to this Asiatic cheetah. Okay, Wildlife Institute of India के action plan for reintroduction of cheetah in India, इसके अकॉर्डिंग 50 वाइल्ड चीतास को हम लाने की कोशिश कर रहे हैं नई cheetah पॉपुलेशन को ग्रो करने के लिए। पहली बैच हमारी 8 चीतास की आ चुकी है नामीबिया से कूनो पालपुर नेशनल पार्क में, और अब जो है नेक्स्ट बैच हम लेकर आ रहे हैं साउथ अफ्रीका से, और इनको इनिशियली हम बोमा टेक्निक के अंतर्गत एनक्लोजर में रखेंगे, धीरे धीरे करके इनको ओपन वाइल्ड लाइफ में छोड़ेंगे। ठीक है, तो तीन लोकेशन थी जो सबसे ज़्यादा फेवरेबल थी नए चीतास को लाने के लिए। पहली तो है कूनो पालपुर। ठीक है, कूनो पालपुर जो है डेसिडियस, ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट है मध्य प्रदेश में। मुझे बताना कहाँ पे पड़ता है ये, कौन से डिस्ट्रिक्ट में। दूसरा है नौरादेही, नौरादेही विंध्या रेंजेस में आता था, और इसके अलावा शाहगढ़, शाहगढ़ जो है राजस्थान में है, ठीक है, इंडिया पाकिस्तान के पास में, इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर के पास में। तो अभी हमने फाइनली कूनो पालपुर फाइनल किया है। बात करते हैं cheetah की, तो देखो cheetah, लेपर्ड और जैगुआर ये तीनों बहुत सिमिलर से दिखते हैं, लेकिन cheetah की बात करते हैं, cheetah जो है आईयूसीएन के हिसाब से एशियाटिक cheetah क्रिटिकली एंडेंजर्ड है और अफ्रीकन cheetah वल्नरेबल है। देखो cheetah cheetah इतना हो गया है कि अब मैं ये cheetah वाला टॉपिक फिर से कभी भी नहीं ले, कभी भी नहीं, मतलब कम से कम प्रीलिम्स तक तो नहीं लेकर आऊंगी, इतनी बार हमने डिस्कस कर लिया है। तो इसको, इसके प्रॉपरली नोट्स बना लेना, इस पर बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। ओके, तो अफ्रीकन चीता जो होते हैं वो बड़े होते हैं एशियाटिक cheetah से और ज़्यादा डार्कर स्पॉट्स इनमें होते हैं। एशियाटिक चीता में आप देखोगे उनके रेड आइज होती है, जबकि ये जो अफ्रीकन cheetah है ना इनकी ब्राउन आइज होती है। ठीक है, तो बेसिकली ये सॉलिड ब्लैक, ब्लैक स्पॉट्स देखने को मिलते हैं। ये छोटे होते हैं, इनका मुंह देखो इस तरह से छोटा होता है और ब्लैक टीयर मार्क्स होते हैं, ये देख रहे हो ब्लैक टीयर मार्क्स यहाँ पे होते हैं इनको। ठीक है, दूसरा है लेपर्ड। लेपर्ड जो है उसको आईयूसीएन कैटेगरी में वल्नरेबल में रखा गया है। हमारे देश में 12,000 से ज़्यादा लेपर्ड्स हैं, तेंदुआ जिसको हम कहते हैं, ठीक है। और ये लेपर्ड जो है ये 60% इंक्रीज इनकी पॉपुलेशन हुई है, और ये लेपर्ड रिलेटिवली स्मॉल है, एंगुलर हेड इनका होता है, ठीक है। और ये इस तरह के देखो, इस तरह के स्मॉल डेंसली पैक्ड रोजेट्स होते हैं। तो अगर आपको डिसाइड करना हो ना कि भाई कौन सा cheetah है और कौन सा लेपर्ड है, तो लेपर्ड इस तरह के इनके ऊपर मार्क्स होते हैं, और जबकि ये इस तरह के डॉटेड मार्क्स होते हैं cheetah के ऊपर। जैगुआर की बात करें तो जैगुआर आईयूसीएन के हिसाब से नियर थ्रेटेंड में आता है, लार्जेस्ट कैट है ये अमेरिकास की, और जैगुआर जो है स्ट्रॉन्गेस्ट बाइट फोर्स होता है इनका, सभी वाइल्ड कैट्स में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट बाइट फोर्स इनका होता है। और जो मेलानिस्टिक ब्लैक जैगुआर्स होते हैं वो बहुत कॉमन है, ब्लैक पैंथर्स भी इसको कहते हैं। इंडिया में ब्लैक पैंथर्स आपको मिलते हैं, ठीक है, आपने कई सारे इनके फोटोज भी देखे होंगे। आपने अगर वो मूवी देखी है मोगली, उसमें ब्लैक पैंथर होता है, बघीरा क्या नाम होता है उसका, वही वही ब्लैक पैंथर होता है, ठीक है, तो वो जैगुआर का ही टाइप है। इनकी टेल रिलेटिवली शॉर्ट होती है और ये लार्ज फेस होता है इनका इस तरह से।
और इनकी बॉडी पे इस तरह के मार्क्स होते हैं, जैसे ये इस तरह से एक एनक्लोज्ड मार्क होता है और इसमें बीच में इस तरह से डॉट्स होते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह का यहाँ पे डिफरेंस है दिखने में, ठीक है। तो समझ में आना चाहिए cheetah कौन सा है, लेपर्ड कौन सा है और जैगुआर कौन सा है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा जो इशू है दैट इज अबाउट गवर्नेंस, और इशू है कि जो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन हो रहा है उसके कुछ जो नियमावली है, जो रेगुलेशन है, उनको चेंज किया गया है। तो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री जो है उन्होंने बोला कि भाई हम जो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के रूल्स हैं उसमें कुछ चेंजेस ला रहे हैं। पहला चेंज ये लाया गया ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन को लेकर कि हमारे देश में जो ब्रेन डेड पीपल होते हैं उनके ऑर्गन्स को आप ट्रांसप्लांट कर सकते हो जो लिविंग पीपल है उनमें। लेकिन इसमें पहले एक कंडीशन थी कि 65 इयर्स के जो 65 इयर्स से ज़्यादा एज वाले जो लोग हैं उनके लिए ये ब्रेन डेड लोगों से ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन करना वाज नॉट अलाउड, ठीक है, कि 65 इयर्स की एज हो गई है तो उसके बाद उनके लिए ये जो कैडेवर ऑर्गन ट्रांसप्लांट था वो अलाउड नहीं था। कैडेवर मतलब जो ब्रेन डेड पर्सन है, जो मृत पर्सन है, उसमें से ऑर्गन ट्रांसप्लांट कर रहे हो, तो ये पहले अलाउड नहीं था 65 प्लस एज वालों के लिए, यानी कि 65 प्लस एज वाले लोग रिसिपिएंट नहीं बन सकते थे ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के। लेकिन इसको चेंज कर दिया गया, बोला गया कि भाई सबके पास राइट टू लाइफ है, एज के ऊपर थोड़ी डिपेंड करता है। दूसरी चीज बोली जा रही थी डोमिसाइल्स को लेकर। पहले क्या था ना, स्टेट्स ने अपनी पॉलिसी रख ली डोमिसाइल वाली, जैसे गुजरात गवर्नमेंट ने बोला कि गुजरात में ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन उसका ही हो पाएगा जो गुजरात का रेसिडेंट है, गुजरात का डोमिसाइल है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये क्या भाई, ये क्या बात होती है, ऐसे थोड़ी चलेगा, हमारे देश में सभी लोगों को ये हक है कि अपनी लाइफ बचा सके वो, तो इसको भी डोमिसाइल वाला क्राइटेरिया भी हटा दिया गया। तो इंडियन गवर्नमेंट ने बोला डोमिसाइल पॉलिसी वगैरह कुछ नहीं चलेगी। इसके साथ में ये बोला गया है कि एक एक यूनिक आईडी मिलेगी सभी को, जो भी लोग रिक्वेस्ट करते हैं ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के लिए उनको एक एक आईडी मिलेगी और उस आईडी के हिसाब से उनका काम चलेगा आगे, ठीक है। और इसके अलावा चौथी चीज़ ये कही गई है कि स्टेट्स जो रजिस्ट्रेशन के लिए पैसे मांगते हैं ना, फीस मांगते हैं, पाँच हज़ार रुपये भरो, दस हज़ार रुपये भरो, अगर आपको ऑर्गन ट्रांसप्लांट कराना है तो रजिस्टर कराना पड़ता है। तो मिनिस्ट्री ने कहा है कि कोई फीस नहीं ली जाएगी ऐसे पेशेंट से। तो मिनिस्ट्री का कहना यह है कि वन नेशन हम रखा हुआ है हमने, तो वन नेशन वन पॉलिसी होनी चाहिए regarding health, regarding organ transplantation. तो इसके लिए यहाँ पे ऑर्गन डोनेशन अवेयरनेस की यहाँ पे बात हो रही है, ओके। तो ये पूरा मुद्दा है। और इसमें जो यहाँ पे कमीशन है, जो ऑर्गेनाइजेशन है, उसका नाम है नोटो, ठीक है। नोटो जो है सबसे एपेक्स बॉडी है, नाम है इसका national organ and tissue transplantation organisation. तो national organ and tissue transplantation organisation जो है ये नेशनल लेवल की ऑर्गेनाइजेशन है, आता है ministry of health and family welfare के अंतर्गत। दो डिपार्टमेंट हैं इसके, पहला है national human organ and tissue removal and storage network और दूसरा है national biomaterial centre, okay. तो ये दो डिपार्टमेंट्स हैं नोटो के अंतर्गत। दूसरी बात करते हैं नेक्स्ट इशू की। नेक्स्ट इशू जो है ये है अबाउट चाइना। चाइना के आसपास हमारी जो बॉर्डर है वहाँ पे जो विलेज है, विलेजेस हैं, इन विलेजेस में लिविंग कंडीशंस को बेटर करने के लिए हमारी गवर्नमेंट अभी इस बार के बजट में एक स्कीम लाई है जिसका नाम है vibrant village scheme, okay. Vibrant village programme जो है उसके लिए अपग्रेडेशन किया गया है और यहाँ पे सेवन I T B P बटालियंस को लगाया गया है इस पूरे बॉर्डर लाइन पे। तो इन इन एरियाज के सोशल और सिक्योरिटी फ्रेमवर्क को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, चाइना के अगेंस्ट हमारी जो पकड़ है उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए ITBP Indo Tibetan border police forces जो है उनको बढ़ाया गया है। Forty eight thousand, forty eight hundred crore rupees का एक्स्ट्रा एलोकेशन हुआ है। और यहाँ पे माइग्रेशन वगैरह को रोकने के लिए, टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए इन एरियाज में वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम चलाया जा रहा है। ओके, और ये जो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम है ये twenty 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 two, twenty twenty two से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री और यहाँ से लेके पच्चीस छब्बीस, यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी से टू से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स तक का ये प्रोग्राम होने वाला है। और इसमें फोर्टी एट हंड्रेड करोड़ रुपीस का अलोकेशन हुआ है बजट का। Northern border, north eastern borders को ये कवर करेगा। ओके, तो ज़रा वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम है क्या, ये क्या है बेसिकली, ये विलेजेस जो है वाइब्रेंट विलेजेस, इसमें बॉर्डर विलेजेस की बात हो रही है, स्पेशली जो चाइना के साथ बॉर्डर है ना उन विलेजेस की। यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधारा जाएगा, फंड्स का अलोकेशन अलग से होगा यहाँ पे, और मेजरली पाँच स्टेट्स के अक्रॉस ये विलेजेस होंगे, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल और लद्दाख के आसपास। ओके, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव यही है कि जो एल ए सी है उसके अक्रॉस लिविंग कंडीशंस को बेटर किया जाए। यहाँ पे फोर जी टेलीकम्युनिकेशन आए, इलेक्ट्रिसिटी आए, स्कूल्स आए, ये सब चीज़ें यहाँ पे आए, और सिक्योरिटी को हमको एनहांस करना है। जैसे हम देखते हैं कि चाइना वाले क्या करते हैं ना कि एल ए सी जो है, बॉर्डर लाइन जो है, उसके उस पार अपने एरिया में बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन को ले आते हैं, ठीक है। तो वही स्ट्रैटेजी अब हम अपना रहे हैं, हम भी यहाँ पे अपने पॉपुलेशन को लेकर आ रहे हैं। और पॉपुलेशन को लाने से क्या होता है कि यहाँ पे हमारी जो पकड़ है और स्ट्रांग हो जाएगी इस एरिया में, ठीक है। और programme is modelled after Chinese action, तो जहाँ जो चाइनीज के एक्शंस थे ना लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के आसपास, लद्दाख स्टैंड ऑफ वगैरह के आसपास, उसको देखते हुए हम यहाँ पे एक परमानेंट पॉपुलेशन सेटलमेंट बना रहे हैं। ओके, बात करते हैं आगे। Next issue is about warm water melts Antarctica's glacier. Antarctica जो कि सबसे बड़ा ग्लेशियर वाला एरिया है हमारे देश में, सेवेंथ कॉन्टिनेंट इसको कहा जाता है। यहाँ पे एक बहुत बड़ा ग्लेशियर जिसका नाम है थ्वाइट्स ग्लेशियर। थ्वाइट्स ग्लेशियर को डूम्सडे ग्लेशियर भी कहते हैं। डूम्सडे का मतलब क्या होता है? कयामत का दिन। डूम्सडे ग्लेशियर इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि ये थ्वाइट्स ग्लेशियर के बारे में कहा जाता है ये इतना बड़ा ग्लेशियर है कि कभी ये मेल्ट हो गया ना तो पूरी दुनिया खत्म हो सकती है, पूरी दुनिया डूब सकती है, ठीक है। और इसीलिए डूम्सडे कहते हैं, कयामत का दिन इसको कहते हैं, क्योंकि जब ये खत्म हो गया ना तो दुनिया खत्म होने के चांसेस हैं। और ये यहाँ पे इसके आसपास वार्म वाटर देखा गया इस थ्वाइट्स ग्लेशियर के आसपास, जो कि इसके पेस को, इसके बेसिकली मेल्ट होने की पेस को बढ़ा रहा है, मेल्ट होने की स्पीड को बढ़ा रहा है। तो साइंटिस्ट ने देखा है कि अंटार्कटिका का सबसे बड़ा जो ग्लेशियर है थ्वाइट्स ग्लेशियर, यहाँ पे इसके आसपास वार्म वाटर सीप इन कर गया है और जहाँ जिसके कारण मेल्टिंग और ज़्यादा तेजी से हो रही है। ये जो थ्वाइट्स ग्लेशियर है फ्लोरिडा का साइज का है।
और हमारे देश भर, पूरी दुनिया भर में जितना भी सी लेवल राइज हो रहा है ना, उसका मेजर पोर्शन जो राइज हो रहा है वो यहीं से हो रहा है, थ्वाइट्स ग्लेशियर से, ठीक है। और लगभग 50 सेंटीमीटर तक ये सी लेवल को राइज करने का पोटेंशियल रखता है। सोचो आधा मीटर, सॉरी ये आधा मीटर यानी कि 50 सेंटीमीटर हो गया ना, तो 50 सेंटीमीटर तक का अगर सी लेवल राइज हो गया तो सोचो हम बचेंगे नहीं बचेंगे, क्या क्या डूब जाएगा, जरा सोच के देखो। तो ये इसलिए बहुत ज़रूरी है कि ये कहाँ पे आता है थ्वाइट्स ग्लेशियर। देखो थ्वाइट्स ग्लेशियर जो है ये ग्लेशियर न्यूज़ में इसीलिए क्योंकि बहुत तेज़ी से मेल्ट हो रहा है और इसके कारण सी लेवल राइज बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। डूम्सडे ग्लेशियर भी कहते हैं इसको। डूम्सडे इसीलिए क्योंकि यहाँ पे ह्यूमन एग्जिस्टेंस के ऊपर सवाल खड़ा कर रहा है ये ग्लेशियर। 120 किलोमीटर वाइड ये ग्लेशियर है और ये कहा जाता है कि इसके पास ये पोटेंशियल है कि ये वर्ल्ड का सी लेवल हाफ अ मीटर से बढ़ा सकता है, आधे मीटर से ये वर्ल्ड सी लेवल को बढ़ा सकता है। पहले भी स्टडीज आई है जिसमें पता चला है कि इसमें बहुत बड़ी कैविटी हो गई और जिसके कारण इसकी जो मेल्टिंग है बहुत तेजी से हो रही है। यहाँ पे टेम्परेचर, सैलिनिटी, ऑक्सीजन ये सब बढ़ने लगा है, ओके। और इसमें देखा जा रहा है कि जो जो हीट ट्रांसपोर्ट हो रही है ग्लेशियर से ओशन करंट में, उसके भी कारण काफ़ी ज़्यादा जो पैटर्न है क्लाइमेटोलॉजी से रिलेटेड वो चेंज हो रहे हैं। और ये जो थ्वाइट्स ग्लेशियर है बहुत क्रिटिकल है अंटार्कटिका के लिए क्योंकि इससे ही जुड़े हुए बाकी सारे आइस ग्लेशियर्स भी, ओके। और जितना भी ग्लोबल सी लेवल राइज हो रहा है ना उसमें से 4% इकलौता थ्वाइट्स ग्लेशियर कंट्रीब्यूट कर रहा है, ओके। तो बहुत मेजर चीज़ है। इसकी लोकेशन जरा देखो, ये है अंटार्कटिका। अंटार्कटिका में ये बीचों बीच है साउथ पोल। साउथ पोल से अगर आप वेस्ट में जाते हो तो ये आपको दिखता है, ये इसको हम अंटार्कटिका पेनिनसुला कहते हैं। ऊपर यहाँ वेडल सी है, इधर सदर्न ओशन है, नीचे आप देखोगे अमंडसेन सी है और यहाँ पे रॉस सी है। तो ये वाला जो रीजन है ना, ये वाला region west Antarctica ice sheet जो है, वहां पे आपको ये थ्वाइट्स ग्लेशियर देखने को मिलता है, ठीक है। ये है वेस्ट अंटार्कटिका आइस शीट और ये वाली जो है ईस्ट अंटार्कटिका आइस शीट है। तो वेस्ट अंटार्कटिका आइस शीट पे आपको थ्वाइट्स ग्लेशियर देखने को मिलता है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा जो इशू है that is about taxing windfall profits of oil company. सबसे पहले ये विंडफॉल टैक्स क्या होता है इसको समझो। विंडफॉल टैक्स ऐसा है कि मान लो ये एक कंपनी है एक्स वाई जेड, इसने कुछ नहीं किया, इसने कोई प्रोडक्ट बनाया था 100 रुपए में, लेकिन बिकॉज ऑफ मल्टीपल कंडीशंस इन्होंने पहले सोचा था कि 100 रुपए का प्रोडक्ट बनाया 120 में बेच देंगे, लेकिन because of multiple condition, inflation बढ़ गया, ये हो गया वो हो गया, एक्सटर्नल कंडीशंस के कारण अब इनका वही माल जो इन्होंने 120 का सोचा था वो 200 रुपए में बिक रहा है। तो इनको बेसिकली 80 रुपए का एक्स्ट्रा प्रॉफिट हुआ, जिसके लिए इन्होंने कुछ नहीं किया, एक्सटर्नल कंडीशन रिस्पॉन्सिबल है इस 80 रुपीज के एक्स्ट्रा प्रॉफिट के लिए। तो इस 80 रुपीज पे एक्स्ट्रा टैक्स भी लगाएगी गवर्नमेंट और इसी टैक्स को कहा जाता है विंडफॉल टैक्स। और ये विंडफॉल टैक्स आप जनरली सुनते हो in context of oil, crude oil and ATF, okay, जो टरबाइन वगैरह में फ्यूल डलता है ना वो।
बेसिकली हुआ क्या कि कई सारी जो ऑयल कंपनीज हैं उन्होंने जब ऑयल बनाया था, प्रोड्यूस किया था, तब चल रहा था कोविड, और कोविड के टाइम पे ऑयल की कोई डिमांड नहीं थी, तो ऑयल एकदम सस्ते में बिक रहा था, ऑयल एकदम सस्ते में प्रोड्यूस होकर सस्ते में बिक रहा था। तो इन्होंने सोचा था कि भाई कम में बिक जाएगा, ठीक है, चलेगा, प्रॉफिट फिर भी निकल जाएगा। लेकिन बीच में आ गई रशिया यूक्रेन वॉर और हम कोविड से भी रिकवर कर गए। तो ऐसे में क्या हुआ, ऐसे में ऑयल के प्राइसेस एकदम शूट आउट कर गए, शूट अप कर गए, और ऐसे में जो कंपनीज है ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज, इनको हो गया भारी मुनाफा, और इस भारी मुनाफे को यहाँ पे रीडिस्ट्रीब्यूट करने की जिम्मेदारी ली गवर्नमेंट ने। गवर्नमेंट ने बोला कि भाई ये प्रॉफिट हुआ है, तुमने तो कुछ किया नहीं, एक्सटर्नल कंडीशंस के कारण हुआ है, तो ये एक्सटर्नल कंडीशन का प्रॉफिट सिर्फ तुम्हें क्यों मिले, सबको मिलना चाहिए, हमारी जनता को भी मिलना चाहिए, तो तुम इसके ऊपर टैक्स भरो और इस टैक्स को हम यूज करेंगे सोशल पर्पजेस के लिए, जनता के लिए। तो ये है विंडफॉल टैक्स। बेसिकली ये वो टैक्स है जो किसी भी कंपनी के प्रॉफिट पे लगता है, और ये प्रॉफिट वो प्रॉफिट है जिसको कि एक अनप्रेसिडेंट इवेंट के कारण उस कंपनी ने कमाया है, उसने कुछ अलग से इसके लिए नहीं किया है। तो यूएस कांग्रेशनल रिसर्च सर्विस कहती है कि windfall as an unearned unanticipated gain in income through no additional effort. तो यहाँ पे कोई एडिशनल एफर्ट नहीं है, फिर भी आप अगर पैसे कमा रहे हो, प्रॉफिट कमा रहे हो, तो उसके ऊपर जो टैक्स लग रहा है that is windfall tax. Okay, और गवर्नमेंट इसको रेट्रोस्पेक्टिवली लगाती है, यानी कि पीछे से लगाती है। आज के समय में अगर गवर्नमेंट को पता चलता है कि अच्छा इतना प्रॉफिट हुआ है ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज को एक्स्ट्रा, तो गवर्नमेंट बोलेगी कि भाई तुम एक काम करो, 2022 से इसका टैक्स दो। अभी तो 2023 चल रहा है, लेकिन 2022 से तुम इसका टैक्स भरोगे। ओके, तो बेसिकली आपको बताऊं मैं तो यहाँ पे फरवरी 3 को यूनियन गवर्नमेंट ने बोला कि विंडफॉल टैक्स जो है इसको हम बढ़ा रहे हैं। ये windfall tax oil producing companies और बढ़ा के देंगी, और ये विंडफॉल टैक्स क्या है ये मैं आपको बता चुकी हूँ। ओके, इसमें बेसिकली रीजन क्या है, अच्छा इसको इंडिया में क्या कहते हैं, इसको इंडिया में सैड कहते हैं। सैड मतलब फुल फॉर्म बता देती हूँ। सैड मतलब है special additional excise duty. Special additional excise duty जो है इसके चक्कर में 25,000 करोड़ रुपए एक्स्ट्रा आए गवर्नमेंट के पास रेवेन्यू के फॉर्म में, ठीक है, समझ सकते हो। और जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज हैं उन्होंने लास्ट टाइम में आप देखोगे तो लगभग 28,000 करोड़ रुपीस एक्स्ट्रा कमाए हैं, ठीक है। और 28,000 करोड़ रुपीस पिछले साल इन्होंने लगभग 40,000 करोड़ रुपीस कमाए थे एक्स्ट्रा, ठीक है, ये विंडफॉल के अंतर्गत। तो इन्हीं कंपनीज से बेसिकली ये एक्स्ट्रा टैक्स इनके ऊपर लगाया जा रहा है। मेजर रीजन है रशिया यूक्रेन वॉर, जिसके कारण ऑयल प्राइसेस एकदम शूट अप कर गए हैं। तो अभी आगे क्या है, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने कहा है कि ग्लोबल ऑयल मार्केट्स अभी रिलेटिवली काम होने वाले हैं, धीरे धीरे ऑयल प्राइजेस पहले जैसे हो जाएंगे, प्री वॉर लेवल पे आ जाएंगे। तो जब आएंगे तब विंडफॉल टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन अभी तो इसके ऊपर पूरा पूरा विंडफॉल टैक्स लग रहा है। आई होप आपको समझ में आया। ओके, इसके बारे में पहले भी कई बार डिस्कस कर चुकी हूँ। लास्ट आज का आर्टिकल है वही जिसके बारे में हमने शुरुआत में बात करी थी, mental healthcare act 2017।
तो देखो हुआ क्या है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन जो है उन्होंने एक रिपोर्ट निकाली जिसमें उन्होंने बोला कि हमारे देश में 46 government run mental health care institution है, 46 गवर्नमेंट वाले मेंटल असाइलम्स हैं। इन 46 असाइलम्स की हालत बहुत ही इनह्यूमन है, बहुत ही डिप्लोरेबल है। यहाँ पे इलीगली पेशेंट्स को ज़बरदस्ती रोक के रखा हुआ गया है, रिकवरी हो चुकी है फिर भी उनको जाने नहीं दिया जा रहा घर पे, उनके ह्यूमन राइट्स का इन्फ्रिंजमेंट हो रहा है और यहाँ पे उनको कई बार तो शॉक्स वगैरह दिए जा रहे हैं जो कि अगेंस्ट है mental healthcare act के। तो mental healthcare act क्या है उससे पहले ज़रा समझो कि mental healthcare act आया 2017 में, लेकिन उससे पहले 1987 का ये एक्ट एग्जिस्ट करता था जिसने बोला कि भाई जो मेंटली हेल्थ पीपल हैं उनका एक इंस्टीट्यूशनलाइजेशन करना चाहिए, लेकिन इसमें कोई भी प्रोविजन नहीं था उनके राइट्स को लेकर। ये एक्ट ने बोला कि भाई जो अथॉरिटी है जुडिशियल ऑफिसर्स की, मेडिकल हेल्थ ऑफिसर्स की, उनको सबसे ज़्यादा अथॉरिटी दे दी गई। उनको बोला गया जो डिसीजन लेने आप लो, आपको यहाँ पे कोई सामने वाले से पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो वो ज़बरदस्ती इन्फॉर्म्ड कंसेंट के बिना ही आप उनको ज़बरदस्ती रोक के रख रहे हो मेंटल असाइलम्स में। इस तरह के काम हो रहे थे, शॉक्स दिए जा रहे हैं, तो ये काम हो रहे थे। ओके, और कई सारे लोग जो हैं वो कई कई सालों तक मेंटल हेल्थ असाइलम में ही रुके हुए थे, उनको जाने ही नहीं दिया जा रहा था घर। और ये जो है हमारा जो कॉलोनियल एरा का लॉ है, इंडियन ल्यूनेंसी एक्ट ऑफ 1912, इस पे बेस्ड था। तो इस एक्ट में माना जाता था कि जो मैडनेस है और जो क्रिमिनलिटी है वो आपस में इक्वल ही है। तो अगर कोई मेंटली अनवेल है उसको पागल मानना या उसको क्रिमिनल मानना बहुत आम बात थी, ठीक है। तो बेसिकली इंडियन ल्यूनेंसी एक्ट के ऊपर ही था ये, आ, हमारा mental health act, health act of 1987। लेकिन इसको हमने बदला, हमने बोला हम मेंटल हेल्थ एक्ट ऑफ 2017 ला रहे हैं जिसमें हम इन सारे चीज़ों का ध्यान रखेंगे। और उसके साथ कई सारे और इनिशिएटिव्स आए। ग्लोबल इनिशिएटिव्स में वर्ल्ड मेंटल डे मनाया गया, दूसरा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कॉम्प्रहेंसिव मेंटल एक्शन प्लान आया, मेंटल हेल्थ एटलस आया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल आए। इंडिया में आप देखते हो कि नेशनल मेंटल हेल्थ प्रोग्राम आया, किरण हेल्पलाइन आई, मानस मोबाइल ऐप आया, मनोदर्पण आया। ये मनोदर्पण तो स्पेशली कोविड के टाइम पे आया था कि भाई अगर किसी को भी ऐसा हो रहा है कि वो मेंटली अनवेल फील कर रहा है, डिप्रेस्ड फील कर रहा है, तो you can take the help of the जो प्रोफेशनल है उनकी हेल्प आप ले सकते हो। तो बेसिकली मेंटल हेल्थ एक्ट जो आया 2017 का, उसमें क्या क्या कहा गया। पहली चीज़ कि सुसाइड को क्रिमिनलाइज नहीं किया जाएगा, सुसाइड को डीक्रिमिनलाइज किया जाएगा। जो पर्सन सुसाइड कर रहा है वो मतलब वो मेंटली अनवेल है, और अगर आप किसी मेंटली अनवेल पर्सन को क्रिमिनलाइज करोगे तो कैसा लगेगा? मतलब कोई बीमार व्यक्ति को आप ये मान लो कि वो, अ, कोई मुजरिम है, तो क्या सही है, क्या ये गलत है? दूसरी चीज़ कि यहाँ पे आप उनको इलेक्ट्रो कन्वल्सिव थेरेपी वगैरह का जो यूज़ है अब ख़त्म हो जाएगा, अब उसको रिस्ट्रिक्ट किया गया है। तीसरा, विमेन और चिल्ड्रन के लिए अलग से स्पेशल क्लॉजेस बनाए गए हैं। चौथा, नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव की बात की गई है कि भाई जो पर्सन है मेंटली अनवेल है वो अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनेगा और वो रिप्रेजेंटेटिव बताएगा कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, कितने दिनों तक वो रोकना चाहते हैं इस पर्सन को मेंटल इंस्टीट्यूशन में, मेंटल हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशन में, क्या थेरेपीज उनको दिल-, दिलवाना चाहते हैं नहीं दिलवाना चाहते हैं, वो ये रिप्रेजेंटेटिव डिसाइड करेगा, डॉक्टर अपने हिसाब से या जुडिशियल ऑफिसर नहीं डिसाइड करेगा। ओके, और एडवांस डायरेक्टिव का भी प्रोविजन यहाँ पे आया। ओके, अब इसमें कई सारे जैसे एडवांस डायरेक्टिव मतलब पेशेंट खुद बताएगा कि उसको क्या ट्रीटमेंट चाहिए, क्या ट्रीटमेंट नहीं चाहिए। अगर उसको शॉक ट्रीटमेंट नहीं चाहिए वो बोलेगा खुद से कि मुझे शॉक ट्रीटमेंट नहीं चाहिए। हेल्थ केयर का सर्विसेज का access, free of cost health care services मिलेंगी उसको, कम्युनिटी की सर्विसेज मिलेंगी, क्रूअल इनह्यूमन ट्रीटमेंट उसको नहीं मिल सकता, प्रोहिबिटेड ट्रीटमेंट उसको नहीं चाहिए, इक्वालिटी नॉन डिस्क्रिमिनेशन का राइट होगा उसके पास, इन्फॉर्मेशन का, कॉन्फिडेंशियलिटी का और लीगल एड का उसके पास सारा राइट्स रहेंगे। तो बेसिकली यही कहा गया कि मिनिस्ट्री जो हमारी मेंटल हेल्थ एक्ट है 2017 का, वो फोकस करता है रिहेबिलिटेशन पे। और यहाँ पे जो कंडीशंस देखी ना, यहाँ पे एनएचआरसी ने जो कंडीशंस देखी, उन्होंने बोला आपने तो भाई इनको सेक्लूड ही कर रखा है, आइसोलेशन में रख रखा है और इनको ऐसी कंडीशन में आपने रखा है कि ये ठीक कहाँ से होंगे। आपने चेनिंग वगैरह जैसी चीज़ें हैं इनको बिल्कुल डिस्करेज किया हुआ है मिनिस्ट्री जो हमारा mental healthcare act है। तो बेसिकली गवर्नमेंट ने बोला है कि आप यहाँ पे रिस्ट्रिक्टिव ऑप्शंस को यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है, आप इनको हाफ वे होम्स में, शेल्टर्ड अकोमोडेशन में रखो, आप यहाँ पे इनको चेन करके नहीं रख सकते, चेन बांध के नहीं रख सकते, इलेक्ट्रिक शॉक्स इनको नहीं दे सकते, इनको हाइजीन मिलेगा प्रॉपर, सैनिटेशन प्रॉपर मिलना चाहिए। ये सारी condition mental health care institutions को फॉलो करनी चाहिए, लेकिन दिख नहीं रहा ऐसा करते हुए। इसके साथ में सोशो साइको सोशल अप्रोच यहाँ पे बोला गया कि साइकोलॉजिकल अप्रोच तो आप यूज़ करोगी, साथ में सोशल अप्रोच यानी कि जो भी इनके लाउड वंस हैं उनको साथ में मिलने विलने दिया जाए, इनको सोशल इनपुट भी इनको दिया जाए, क्योंकि देखते हैं ना कई बार कि दवाइयों से कोई पर्सन उतना ठीक नहीं होता जितना अपनों लोगों के साथ रहकर ठीक होता है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखा गया, लेकिन कुछ और चैलेंजेस अभी हैं। अभी देखने को मिलता है कि यहाँ पे हमने इस्टेब्लिश तो कर दिया ये mental healthcare act, लेकिन एनफोर्समेंट में अभी भी चैलेंजेस हैं। अभी भी कई सारे रेसिडेंशियल सर्विस यूजर्स हैं जो काफ़ी लंबे समय से यहीं रुके हुए हैं, एक साल से ऊपर हो गए कई सारे लोगों को, जो जा ही नहीं पा रहे अपने घर, ओके। और यहाँ पे हम देखते हैं मेंटल हेल्थ रिव्यू बोर्ड्स बनाए गए थे, स्टेट मेंटल हेल्थ अथॉरिटीज़ बनाई गई थी, ठीक है, और इनको बनाने की कहा गया था mental healthcare act में, लेकिन अभी तक भी कई सारे स्टेट्स में ये बनी ही नहीं है। ये बॉडीज़ ना इस्टेब्लिश हुई हैं, और अगर इस्टेब्लिश हो गई हैं तो एकदम डिसफंक्ट पड़ी हैं, कोई यहाँ पे फंक्शन नहीं कर रही है। बजटरी एलोकेशन भी कम है, प्रोफेशनल्स की कमी है, स्टाफ की कमी है, और इन सभी के साथ में जो लोग हैं, जो यहाँ पे लोग रह रहे हैं, उनको right to live, right to be part of society दिया ही नहीं जा रहा। तो इम्प्लीमेंटेशन का बहुत इशू है, कम्युनिटी बेस्ड सर्विसेज की बहुत लैकिंग है, ओके। तो ये था पूरा आर्टिकल, हमने देखा कि पहले क्या था और आज का क्या सिनेरियो है। तो that was all for today. आज के सेशन में इतना ही था। अगर आप हमसे कनेक्ट करना चाहते हो तो इन सभी मीडियम्स के थ्रू आप हमसे कनेक्ट करना कर सकते हो। And if you like the session please like, hit the like button, please hit the share button, share it with your friends. Subscribe नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लो और कमेंट करना मत भूलना जो मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा है, Kuno Palpur wildlife, Kuno Palpur national park के बारे में, कहाँ पे है ये, कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। So that was all, thank you for watching and have a very good day.